अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो हम बना रहे हैं आज thepla, जो घर में ही आसानी से बना लेंगे और ये सफ़र के लिए अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो स्टोर करने के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन होता है। तो हम इंडियंस को इसी तरह की कुछ डिशेस चाहिए होती हैं जो हम ट्रैवल कर रहे हों तो कुछ आसानी से खाने के लिए मिल जाए और बाहर के खाने से बेटर आप ये खा सकते हैं, ये रख सकते हैं। तो चलिए हम बना लेते हैं घर में ईजिली thepla. तो मैंने यहाँ पे लिया है मेथी। मेथी को मैंने वॉश कर लिया था और थोड़ा अच्छे से ड्राई भी कर लिया है। थोड़ा थोड़ा उसमें पानी रह गया है बट मैंने उसको ड्राई कर लिया है हल्का हल्का और बस अब इसको मैं कट करूँगी, चॉप कर लूँगी। ये ली है मैंने वन कप मेथी और इसको मैंने बिल्कुल फाइनली चॉप किया है। बहुत अच्छे से इसको चॉप कर लें, बिल्कुल फाइन इस तरह। अब इसमें मैं आटा लगा रही हूँ तो मैं आटा बता देती हूँ किस तरह लगाना है। यहाँ मैंने वन एंड हाफ़ कप गेहूँ का आटा लिया है, होल व्हीट फ्लावर, और वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पर बेसन लिया है, ग्राम फ्लावर। ठीक है, इसको मैं मिक्स कर लूँगी। दोनों आटे को ही मिलाकर बनाया जाता है। और जो हमने मेथी कट करके रखा था वो भी इसी में ऐड कर देंगे। अब हम कुछ मसाले ऐड कर रहे हैं। हल्दी है वन फोर्थ टी स्पून, यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च है वन टी स्पून, वन टी स्पून ही मैंने चिली पाउडर लिया है, वन पिंच हींग लिया है और अजवाइन और सॉल्ट। अजवाइन मैंने वन टीस्पून लिया है और सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर लें। वन टीस्पून कुटी हुई हरी मिर्च ली है और वन टीस्पून मैंने गार्लिक लिया है। तो ये मैंने गार्लिक का पेस्ट लिया है, आप कुटा हुआ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप दही लिया है। अब ये सारी चीज़ें ले ली हैं और इसमें मैंने थ्री टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है। ये सब मसालों को हम अच्छे तरह से मिक्स करेंगे। बिना पानी मिलाए हम इसमें पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आटे को मोयन देते हैं जिस तरह, उसी तरह हम इसको मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें पानी मिलाएंगे। ये देखिए सारा कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें मैं पानी मिला रही हूँ। पानी जो है मैंने नॉर्मल वाटर भी आप ले सकते हैं, थोड़ा गुनगुना पानी लिया है और थोड़ा थोड़ा पानी लेकर मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। जैसे हम आटा लगाते हैं ना, उसी तरह सॉफ्ट सा आटा लगाएंगे। बस थोड़ा थोड़ा पानी ही मिलाते जाइएगा, एक साथ सारा पानी नहीं करिएगा। इस तरह से मैंने सॉफ्ट सा देखिए आटा लगा लिया है। इसको अच्छे से मैं गूंद लूँगी इस तरह से। ये देखिए बेसन की वजह से थोड़ा स्टिकी हो जाता है, हाथों से लगने लगता है, बट आप इसको अच्छे से इस तरह गूंद लीजिए। उसके बाद आप चाहें तो रखते टाइम इस पर ऑयल लगा दीजिएगा। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से आटा लग गया है, बहुत ही नरम सॉफ्ट सा बनके रेडी हुआ है। अब मैं इस पर ऑयल लगा रही हूँ, हल्का हाथ लगाया ऑयल का। दस पंद्रह मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे।
पंद्रह मिनट के बाद आटा निकाला है, देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। और अब हम इसके पेड़े बना लेंगे छोटे छोटे बॉल्स। आप नींबू के साइज़ के बना लीजिए क्योंकि thepla छोटा ही बनता है और सॉफ्ट सा पतला बनता है, तो हम ज़्यादा बड़े पेड़े नहीं बनाएंगे, हम नींबू के शेप के पेड़े बना लेंगे छोटे छोटे। ये देखिए इस तरह से छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे। इस तरह से मैंने इसको फ्लैट कर लिया है और अब इसमें सूखा आटा लगाकर हम इसको बेलेंगे। देखिए इस तरह से थोड़ा बेल लेंगे और ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें सूखा आटा लगाते जाएंगे और बेलते जाएंगे। जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, उसी तरह से हम सूखा आटा लगाकर बेलते जाएंगे। बहुत ज़्यादा भी आटा नहीं लगाइएगा क्योंकि इसकी सॉफ्टनेस चली जाती है ज़्यादा आटा लगाने से भी। तो मैं कोशिश करूँगी कि ऐसे ही लगे और अगर नहीं लगता तो हम आटा लगाते जाएंगे। और इसको बिल्कुल पतला सा बेल लेंगे क्योंकि thepla जो होता है पतला ही बेला जाता है। ये देखिए ये देखिए हमारा thepla बनकर रेडी हो गया है। इस तरह से आपको बेलना है, बहुत पतला सा ही बेलना है इसको। और अब एक प्लेट या कुछ भी ले आप, ट्रे वगैरह ले, उसमें सूखा आटा नीचे लगा लें और सारे thepla बनाकर उस पर स्टोर करते जाएँ, रखते जाएँ। अभी मैं दूसरा thepla भी आपको बनाकर दिखा देती हूँ। इसे सूखा आटा लगाते जाएंगे और उसको पतला बेलते जाएंगे। कोशिश करिएगा कि ये पतले ही बने, थोड़े थिक रह गए तो फिर ये सॉफ्ट नहीं रहेंगे और थेपले जो होते हैं ना सॉफ्ट और पतले ही अच्छे लगते हैं। तो इसी तरह मैं सारे thepla बनाकर रेडी कर लूँगी। ये देखिए मैंने सारे thepla बना के रेडी कर लिए हैं, दस से पंद्रह बनाकर रेडी करे हैं। अभी हम तवा गरम कर लेंगे। तवा अच्छा गर्म होना चाहिए। उस पर हल्का सा ऑयल लगाया है, ज़रूरत नहीं है ऑयल लगाने की, आप चाहे तो ऑयल लगा लें। और वैसे भी नॉन स्टिक तवा यूज़ कर रही हूँ मैं, तो बस मैंने थोड़ा बस ऐसे ही लगा दिया ऑयल। और आप भी चाहें तो रोटी की तरह सेक लें, उसके बाद ऑयल लगा लें। इस तरह हम तेज़ आंच पर फुल फ्लेम पर इसको सेकेंगे, अलटते पलटते हुए इसको सेकते जाएंगे जल्दी जल्दी, ज़्यादा टाइम नहीं देंगे क्योंकि क्रिस्पी नहीं होना चाहिए। अगर ये क्रिस्पी हो गया तो फिर इसको दबा दबा कर भी प्रेस नहीं करना है हमें। इस तरह से हल्का हल्का सा हम इसको टच करेंगे और सेकते जाएंगे हल्के हल्के हाथों से। दोनों तरफ हल्का हल्का ऑयल लगा दिया है मैंने, इस तरह देखिए।
बस इसी तरह आप इसको अलटते पलटते सेक लें। और ये देखिए, मैंने अलटते पलटते इसको सेक लिया और ये हमारा thepla बनकर रेडी हो गया है। अब मैं इसको साइड में निकाल लूँगी। एक और thepla मैं आपको सेक के दिखा देती हूँ। देखिए, डायरेक्टली मैंने बिना ऑयल लगाए भी ऐड कर दिया है तवा पर और अब इसके ऊपर से ऑयल लगा रही हूँ। इस तरह भी आप कर सकते हैं। और ये देखिए, इसको मैं इस तरह पलट दूँगी। तेज़ फ्लेम पर ही रखिएगा, फुल फ्लेम होनी चाहिए। तो जल्दी जल्दी सेकना होता है इनको, एक साथ बेल के रख लें और एक साथ ही आप सेकते जाएं। ये देखिए, अलटते पलटते मैं इसको भी सेक ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्के हाथों से इसको उठाते हुए आप सेक लें। देखिए, ये thepla भी रेडी हो गया है। इस तरह आप सेक के एक साथ सेकते जाएं और रखते जाएं। और ये देखिए, मैंने सारे thepla बनाकर रेडी कर लिए हैं। और आप किसी भी चटनी के साथ और जो भी सॉसेज आपको पसंद है उसके साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े के बनते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और सबसे बेस्ट चीज़ कि आप इसको स्टोर कर सकते हैं, आप ट्रैवलिंग में रख सकते हैं, बच्चों को बना कर दे सकते हैं। कहीं बाहर हैं आपके बच्चे तो आप उनको स्टोर करके दे दें तो आराम से वो फिफ्टीन टू वन मंथ तक आराम से यूज़ कर सकते हैं इसको फ्रिज में रख कर। तो ये ना बहुत ईजीली बना लेते हैं, घर पे आराम से बन जाते हैं। और देखिए आप सॉफ्टनेस चेक कर लीजिए कितने सॉफ्ट बने। मैं इसको फोल्ड करके दिखा रही हूँ आपको, बहुत ही सॉफ्ट है। तो आप ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब ईज़िली हम घर में बना सकते हैं तो क्यों नहीं, ये बच्चों के लिए तो बेस्ट है, क्योंकि आप उसको फास्ट फूड से बचा कर ये चीज़ें खिलाइए, बच्चे अच्छे से खाएंगे और बहुत शौक़ से खाएंगे। तो हमें अपनी नेचुरल चीज़ें ही बच्चों को देनी चाहिए जिससे कि बच्चे हेल्दी रहें। तो ये सब चीज़ें आप अपने डाइट में, अपने डेली रूटीन में यूज़ करिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe कीजिएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिएगा। Thank you for watching. फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।